RP Bharat, केवल खबरें और कुछ नहीं।
नमस्कार, मैं हूं अंजलि, RP Bharat में आपका स्वागत करती हूं। तो चलिए चलते हैं आज की किसी मुख्य खबर की ओर।
छपरा में बैंक लूट की तैयारी में लगे तीन अपराधियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। मुफस्सिल थाना क्षेत्र के बिंटोलिया से मोटरसाइकिल से जा रहे अपराधियों को अवैध देशी कट्टा और गोली के साथ गिरफ्तार किया गया है। पहले से भी दर्जनों आपराधिक मामलों में पुलिस को इनकी तलाश थी। नकाब के पीछे छिपे ये चेहरे सामान्य चेहरे नहीं हैं। काले नकाब पहने इन सभी के काले कारनामे की फेहरिस्त काफी लंबी है। इनके नाम आनंद शंकर, अमन कुमार और राकेश कुमार सिंह हैं। ये सभी मुफस्सिल थाना क्षेत्र के हैं और उनके ऊपर पहले से कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। सारण के आरक्षी अधीक्षक हरकिशोर राय ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि ये सभी दो मोटरसाइकिल से बैंक ऑफ इंडिया की शाखा से लूट की योजना पर काम कर रहे थे। पुलिस को इसकी सूचना मिली और पुलिस ने इन्हें दो देशी कट्टा, दो गोली और मोबाइल के साथ गिरफ्तार किया। पूछताछ के दौरान इन्होंने पिछले दिनों गोली मार मोटरसाइकिल लूट ली। हत्या की बात कबूल की तो आनंद शंकर भगवान बाजार थाना से पुलिस हिरासत से भी भाग जाने का आरोपी भी है। इनके गैंग के बाकी साथियों की गिरफ्तारी हेतु छापेमारी जारी है। इनके पकड़े जाने से एक बैंक लूट की घटना होने से बच गई। छपरा से मनोरंजन पाठक की रिपोर्ट।
लॉकडाउन 3 के समाप्ति के बाद आपराधिक घटनाओं में कुछ वृद्धि हुई थी, जिसको लेकर के एसआईटी का गठन किया गया था, जिसमें मुफस्सिल थाना अध्यक्ष और एसआईटी के अन्य पुलिस पदाधिकारी शामिल थे। इसमें अपराधियों की धरपकड़ हेतु निर्देश दिया गया था। इसमें एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल हुई है, जिसमें कि दो साथी अपराधकर्मी को गिरफ्तार किया गया। उनके पास से दो देसी कट्टा, दो गोली तथा मोबाइल बरामद किया गया। पूछताछ के क्रम में कुछ घटनाओं का इनके द्वारा खुलासा भी किया गया है, जिसमें कि एक गोली चलाने की घटना यहाँ पे मुफस्सिल थाना क्षेत्र में हुई थी, उसके बारे में खुलासा हुआ है। उसके अतिरिक्त जलालपुर थाना अंतर्गत एक गोली चलाने की घटना हुई थी, उसका खुलासा हुआ है तथा भेल्दी थाना अंतर्गत एक मोटरसाइकिल लूट की घटना कारित की गई थी, उसके बारे में खुलासा हुआ है। पूछताछ के क्रम में यह भी खुलासा हुआ है कि ये लोग एक बैंक ऑफ इंडिया के एक ब्रांच से ये लोग कैश का जो मूवमेंट होता है उसको लूटने की भी योजना बनाए थे। तो एक पुलिस के प्रयास से संभावित एक घटना को टाला जा सका है और एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल हुई है। दोनों अपराधकर्मियों पे आधा दर्जन से ज्यादा कांड पहले से दर्ज है। इनका आपराधिक इतिहास अभी और खंगाला जा रहा है। उम्मीद है इनके विरुद्ध और भी मामले अन्य थानों में दर्ज होंगे, जिसके बारे में पता चला।